हेलो दोस्तों उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे आज हम आपको बताने जा रहे हैं Find Duplicates का हम कैसे इस्तमाल करते हैं Excel में बिना किसी formula के आप जल्दी से duplicate values को कैसे find out कर सकते हैं तो इसके लिए हम इस्तमाल करेंगे conditional formatting का किसका इस्तमाल करेंगे conditional formatting का जो भी हमारा data है उसको हम select कर लेते हैं उसके बाद हम home tab के अंदर conditional formatting में जाते हैं और यहां पे हम जाते हैं कहां पे new rules में कहां पे चलेगे हम new rules पे अब यहां पे हमें multiple options देता है यहां पे क्या क्या option देता है format all cells based on their values format all only cells that contains means और इस तरीके से यहां पे आपको एक option देता है format only unique और duplicate values ठीक है तो यहां पे आपको क्या select करना है या तो unique अगर आपको find out करना है तो आप unique select कर ले और अगर आपको duplicate find out करना है तो duplicate select कर ले और यहां पे एक format select कर ले कि अगर को duplicate value है तो आप उसको किस तरीके से देखना चाहते हैं तो for example हम उसको इस तरीके से yellow color में highlight कराना चाहते हैं तो हम ok press कर देते हैं यहां से ok press कर देते हैं अब इस list के अंदर जितनी भी duplicate values होंगी वो सारी आपकी yellow में highlight होगी अब अगर मैं फटाफट filter करके check करना हो कि कौन-कौन सी values जो हैं वो duplicate हैं हम तुरंट check कर सकते हैं filter लगा करके filter by color से yes filter by color से तो यह हमें कुछ values के अंदर duplicate मिल गई हैं तो इस तरीके से बिना किसे formula कि आप बहुत ही असानी से duplicate values को find out कर सकते हैं अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like कीजिए दूसरों की मदद के लिए इस वीडियो को share कीजिए चैनल को भी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए इसी के अंदर जो हम दूसरा देख रहेते वो भी हम आगे आपको बताते हैं इसी के अंदर अगर हम conditional formatting लगाके unique values को ढूँडना चाहें तो दुबार से new rules में जाएंगे format only unique और duplicate values तो इस पर हम unique को select कर लेंगे दुबार हम format में जाएंगे इस पर इसको हम light green color दे देते हैं ok press कर देते हैं again ok press कर देते हैं तो इस series के अंदर जितने भी unique values होंगी वो हमारी क्या हो जाएंगी highlight हो जाएंगी एक बार दुबार से हम चेक कर लेते हैं unique values format light green ok and then जो other जितने भी unique values हैं वो सब हमारी green में highlight हो वह हैं जितने duplicate values हैं वो हमारी yellow में आ गई हैं thank you for watching this video again reminding अगर channel subscribe नहीं किया है तो subscribe कीजिए इस तरह के की और excel से related अच्छी videos पाने लिए thank you